सामाजिक सुरक्षा पेंशन थाम रही हाथ, इज्जत की बढ़ती होगी सुधरे हालात। दिव्यांग अनाथ बुजुर्गों की सुनी, दिव्यांग विधवाओं बुजुर्गों की सुनी। राजस्थान में रौनक चौगुनी।
खबर अजमेर से, जहाँ अजमेर में शेष वंचित सीनियर संविदा आयुर्वेद डॉक्टर्स एसोसिएशन राजस्थान के बैनर तले संविदा आयुर्वेद चिकित्सकों का आमरण अनशन के चौथे दिन भी जारी रहा। गुरुवार को आयुर्वेद चिकित्सकों ने अर्धनग्न अवस्था में झाड़ू लगाकर विरोध जताया। संविदा आयुर्वेद डॉक्टर्स अर्धनग्न होकर लगाई झाड़ू, जताया विरोध। अजमेर में शेष वंचित सीनियर संविदा आयुर्वेद डॉक्टर्स एसोसिएशन राजस्थान के बैनर तले संविदा आयुर्वेद चिकित्सकों का आमरण अनशन के चौथे दिन भी जारी रहा। गुरुवार को आयुर्वेद चिकित्सकों ने अर्धनग्न अवस्था में झाड़ू लगाकर विरोध जताया। डॉक्टर पुखराज ने बताया कि वे 1973 के नियम के तहत 2023 की पेंडिंग डीपीसी व अन्य विभिन्न मांगों को लेकर शांतिपूर्ण तरीके से चार दिन में अनशन कर रहे हैं, लेकिन सरकार कोई सुनवाई नहीं कर रही और न ही चिकित्सा प्रशासन उनकी सुध ले रहे हैं। ऐसे में उन्होंने आज अर्धनग्न होकर निदेशालय की झाड़ू लगाकर सफाई की। इसके बाद भी सरकार से कोई आश्वासन नहीं प्राप्त होता है तो वे मुंडन करवाकर विरोध प्रदर्शन करेंगे। उन्होंने बताया कि वे पिछले दो वर्षों से नियमितीकरण के लिए संघर्ष कर रहे हैं, जबकि उनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी हो चुका है, लेकिन सरकार आयुर्वेद चिकित्सकों को नियमित नहीं कर रही है।
आ, आज हमारे आमरण अनशन का चौथा दिन है और आज से हम हमारी प्रशासन अभी तक भी कोई सुनवाई नहीं हुई है, न कोई मेडिकल टीम आई है, न हम सुध ले रहे हैं, जाकर अधिकारी आते हैं, देखकर चले जाते हैं। इसलिए आज से हमने अपने जो गतिविधियां हैं, आज से हमने अर्धनग्न प्रदर्शन किया है, पूरे जो निदेशालय की सफाई की है ताकि इनके दिमाग के जो गंदगी है, इस सफाई के साथ उनकी गंदगी भी साफ हो जाए, क्योंकि इनके अंदर इंसानियत नाम की कोई चीज़ ही नहीं बची। हम चार तीन चार लोग हैं, पिछले चार दिन से बिना जल, बिना खाने के रह रहे हैं और सिर्फ पानी की बूंद पे रह रहे हैं। अब पानी भी जो है हम सिर्फ आधे, मतलब आधा एक पाव, ढाई लीटर, ढाई लीटर, ढाई सौ पाँच, ढाई सौ एम एल भी पानी नहीं ले पा रहे। हमारी हालत बिल्कुल ख़राब हो रही है, दिनों दिन हमारी हालत और भी ख़राब हो रही है, लेकिन ये प्रशासन हमारी मांग नहीं मारा। हमारी एक ही मांग है, जो वर्तमान भर्ती है उसके अंदर डीपीसी करके पद वृद्धि करो ताकि हम भी नियमित हो जाए। हम भी सिर्फ सफाई कर्मचारी के बराबर वेतन के अंदर आज हम काम कर रहे हैं और हमारी मांगों पे अभी तक कोई विचार नहीं हो रहा है।
आज क्या किया आप लोगों ने?
आज हमने सुबह से पहले तो दंडवत किया, सबसे पहले हमने दंडवत किया, उसके बाद हमने पूरे निदेशालय की सफाई की और अर्धनग्न प्रदर्शन किया। और ये अगर इसी तरह से चलते रहे और ये सुनवाई नहीं होती है तो कल हम मंडन करवा के ही कार्यालय के ये गेट के आगे खड़े रहेंगे और पिंडदान करेंगे। डॉक्टर पुखराज टाक, जैसलमेर।